तोपिक जो हम लोग इस वीडियो के अंदर डिसकस करने जा रहे हैं वो है औक्सीजन ट्रांसपोर्ट ये औक्सीजन ट्रांसपोर्ट डिसकस करने से पहले हम लोग different level of the respiratory passage पे partial pressure of the oxygen को हम लोग थोड़ा सा देख लेते हैं नॉर्मल इंवारिमेंट के अंदर ऑक्सीजन का जो पार्शल प्रेशर होता है वो 160 mm of mercury होता है लेकिन अल्वियूलाई तक आते आते इसका पार्शल प्रेशर जो होता है वो 100 mm of mercury तक पहुँच जाता है और ये अल्वियूलाई से जब कैपिलरीज के अंदर ये आता है तो य होता है वो 95 mm of医 तक हो जाता है मतलब ऑक्सीजन को जो पार्शल प्रेशर जो एटमोस्फरीक एयर में होता है वो ग्राज़ूली डिकरीज होता है आगे जाते है जन जाते है मतलब जैसे लेस्परेटरियो पैसेज से ये मूफ करेगा तो इसका पार्शल प्रेशर अल्वि air के बीच में जो PO2 होता है उसके बीच में differences आ जाते हैं सबसे पहला reason होता है humidification of the dry atmospheric air into the respiratory passages जैसे ही air जो होता है वो हमारे respiratory passages से अंदर आता है तो इसका humidification होता है और humidification होने की वज़े से ये जो air होता है उसके अंदर जो PO2 होता है वो धीरे-धीरे gradually decrease होता चला जाता है second reason होता है alveolar air is only partially replaced by the atmospheric air ऐसा तो है नहीं कि alveolar air में जैसे हम लोग expire करते है तो सारा का सारा air बाहर निकल जाता है फिर complete एक नया atmospheric air आता है फिर इसको completely fill करता है ऐसा तो होता नहीं है होता कि है जब हम लोग expire करते है तो fraction of the air इसके अंदर remain रहता है जिसको हम लोग residual volume कहते है और बाकी air इसके अंदर से निकल जाता है तो वो जो air remain है उसके बाद partial atmospheric air आया यह दोनों का हैं mixing हुआ जिस वज़े से PO2 जो होता है वो 160 जो कि atmospheric air के अंदर जो PO2 होता है उससे decrease हो जाता है तीसरा reason जो होता है वो यह होता है कि oxygen is constantly being absorbed in the pulmonary blood यहां से alveoli से oxygen जो है वो constantly absorb हो रहा है pulmonary blood के अंदर जिस वज़े से PO2 जो होता है वो affected effect होता है और चौथा reason होता है कि carbon dioxide constantly diffuse हो रहा है from the pulmonary blood और carbon dioxide के diffuse होने की वज़े से भी क्योंकि carbon dioxide यहां से diffuse होकर कि alveoli में जा रहा है ताकि वो expire हो सके इस वज़े से भी PO2 जो होता है वो affected होता है now coming up to our main topic that is methods of oxygen transport oxygen transport जो हमारे body के अंदर होता है हमारे blood के अंदर होता है वो mainly दो methods से होता है पहला जो कि oxygen जो होता है वो combined with hemoglobin होता है oxygen combined with hemoglobin यह 97% of the transport जो होता है वो oxygen का होता है in combination with the hemoglobin और 3% of the transport जो होता है oxygen का वो होता है by dissolved in plasma तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे dissolved in plasma जब हम लोग देखते हैं कि oxygen जो होता है जैसे हम लोग alveoli से देखते हैं कि oxygen जो होता है वो आता है पल्मोनरी ब्लेट के अंदर तो पल्मोनरी ब्लेट के अंदर 97% ऑफ द ऑक्सीजन जो होता है वो हीमोगलोबिन के साथ जाकर के कम्बाइन हो जाता है जो कि RBC के अंदर प्रिजेंट होता है बचा हुआ 3% ऑक्सीजन जो होता है वो प्लाजमा के अंदर dissolve हो जाता है, अब oxygen जो plasma के अंदर dissolve होगा, वो कितना amount dissolve होगा, वो determine करने के लिए एक law होता है, जिसको हम लोग कहते हैं, Henry law, Henry law वो कहता है, Henry law कहता है कि कितना amount dissolve होगा किसी भी fluid के अंदर कोई भी gas वो depend करता है, उसके partial pressure पे, और depend dependency को उटाने के लिए हम लोग एक constant लगा देते हैं, तो Henry's law कहता है कि amount that it will be dissolved is equal to the constant into partial pressure, मतलब जितना ज़्यादा partial pressure होगा gas का उतना ज़्यादा amount dissolve होगा तो ये Henry law कहता है तो इस according हम लोग समझते हैं कि partial pressure अगर ज़्यादा होगा, तो जो oxygen dissolve होगी, प्लाजमा में वो ज़्यादा होगी इसी का एक clinical application हम लोग को देखने को मिलता है कि अगर कोई person जो है, वो breathe कर रहा है oxygen को बहुत ही ज़्यादा alveolar PO2 पे, मतलब वो जो है वो hyper, मतलब oxygen का 100% oxygen therapy ले रहा है या फिर hyperbaric pressure पे oxygen therapy ले रहा है, continuous oxygen वो high alveolar PO2 पे, वो ले रहा है, breathe कर रहा है इस वजयے से क्या होगा, कि जो oxygen dissolved in the plasma है, उसका amount increase हो जाएगा क्यूंकि partial pressure increase हो जाएगा तो amount increase हो जाएगा, amount increase होने की वज़े से क्या होगा, कि amount जब oxygen dissolved in the plasma का increase हो जाता है तो फिर हो जाता है औस person को oxygen poisoning, तो यह एक इसका clinical application है जो हम लोग को देखने को पिलता है, इसके बद कितना oxygen जो होता है वो deliver करता है हमारा blood in plasma के dissolved state से वो हम लोग इसको discuss करते हैं, तो अगर इस equation में हम लोग लगाते हैं, इस पूरे equation में जो हम लोग partial pressure को रखते हैं, तो हम लोग को पहले सबसे पहले हम लोग इस representation को देख रहे हैं, यह एक circulation है, नॉर्मल systemic circulation है, जिसके अंदर यह lungs है, यह tissues है, lungs से tissues की तरफ oxygenated blood जा रहा है, और tissues से lungs की तरफ deoxygenated blood जा रहा है, lungs से tissues की तरफ जब oxygenated blood जाता है, तो इस समय में जो oxygen का, जो PO2 होता है arteries के अंदर, वो होता है 95 mm of Fg होता है, इस PO2 पे oxygen कितना dissolved होता है, तो यह हम लोग जब calculate किया गया, तो यह आया, 0.29 ml पर 100 ml of the blood जो होता है, वो dissolved state में oxygen होता है, इस partial pressure पे, जो deoxygenated blood होता है, मतलब जब tissues से lungs की तरफ blood जा रहा होता है, तो partial pressure of the oxygen जो होता है, वो 40 mm of Fg होता है, और इस partial pressure पे, जो dissolved oxygen होता है, वो होता है 0.12 ml पर 100 ml of the blood होता है, तो अगर dissolved oxygen यहाँ पे 0.29 ml पर 100 ml of the blood था, और यहाँ पे dissolved oxygen 0.12 ml पर 100 ml of the blood है, इसका मतलब है कि 0.29-0.12 ml जो है वो oxygen जो होता है वो tissues को deliver किया जाता है तो ये value आती है 0.17 ml per 100 ml of the blood of the oxygen transported by the dissolved state तो dissolved state of the oxygen जो है वो 0.17 ml per 100 ml of the oxygen को transport करती है in the dissolved state तो ये सबसे पहला 3% वाला जो काम हो गया वो complete हो गया मतलब जो oxygen transport के दो methods थे जिसमें से पहला method है dissolved in the plasma तो oxygen जो dissolved in the plasma के form में गई वो 3% गया और वो कैसे गया तो उसने 0.17 ml को deliver किया now second state जो की combined with hemoglobin है वो हम लोग अब discuss करेंगे तो oxygen जो होता है उसके पास second method होता है खुद को transport करने का वो होता है hemoglobin के साथ combine करके hemoglobin के बारे में थोड़ा सा हम लोग briefly discuss कर लेते हैं hemoglobin हम लोग को पता है कि normal adult के अंदर जो adult hemoglobin के अंदर most common hemoglobin present होता है उसको हम लोग HPA कहते हैं और यह HBA hemoglobin के अंदर 4 hemoglobin chain होता है 2 alpha chain होते हैं और 2 beta chain होते हैं एक chain like यहए इसका रिप्रेजेंटेशन हो गया जिसके अंदर हम लोग को 2 alpha chain और 2 beta chain देख रहा है हर chain के अंदर एक hem prosthetic group होता है और हर prosthetic group के अंदर हर hem prosthetic group के अतर एक iron present होता है और हर एक iron जो होता है वो एक O2 के साथ जाकर के bind कर सकता है जिस वज़े से एक complete hemoglobin के अंदर चार hemoglobin chain हुए जिसके अंदर चार hem group हुआ जिसके अंदर चार iron atom हुए और चार ओ iron जो होते हैं वो एक-एक oxygen के साथ जाकर के bind कर सकते हैं जिस वज़े से हम लोग कह सकते हैं कि एक हीमोगलोबिन चार ओटों के साथ जाकर के बाइंड कर सकता है। प्रिंसिपल जिस पर ये method of the transport काम करता है that is oxygen that combines with the हीमोगलोबिन इसका principle ये होता है कि जहाँ पर पर्शल पेशर ऑफ दो उक्सीजन जदा होगा, वहाँ पर oxygen का हीमोगलोबिन के साथ एफिनिटी जदा होगा। मतलब lungs के अंदर क्योंकि partial pressure of the oxygen जादा होता है, जिस वज़े से oxygen हीमोगलोबिन से bind करता है, tissues के अंदर partial pressure of the oxygen कम होता है, जिस वज़े से oxygen जो होता है, वो हीमोगलोबिन से release हो जाता है. इसको हम लोग और डियाग्रेमेटिकली और अच्छे से समझने के लिए कर्व हम लोग डिसकस करते हैं जिसका नाम है oxygen hemoglobin dissociation curve oxygen hemoglobin dissociation curve जो है वो यही कहता है कि जब भी हम लोग partial pressure of the oxygen in the blood को increase करते हैं तो percentage of the hemoglobin bound to the oxygen increase हो जाता है पर यह increase जो होता है वो sigmoid manner में आता है जिस वज़े से यह curve जो होता है वो कुछ इस तरह का दिखता है जब हम लोग percentage hemoglobin saturation का graph बनाते हैं PO2 के against plot करते हैं तो हम लोग को यह sigmoid graph देखने को मिलता है curve देखने को मिलता है जिसको हम लोग OHTC या फिर oxygen hemoglobin dissociation curve कहते हैं इस curve में जब हमने plot किया normal oxygenated blood हम लोग को पता है कि उसके अंदर 95 mm of HG का PO2 present होता है इस समय हमें देखने को मिला कि इस pressure पे जो hemoglobin का saturation होता है oxygen का जो hemoglobin पे saturation होता है वो 97% का होता है जब कि deoxygenated blood जहां पे partial pressure of the oxygen 40 होता है उस समय hemoglobin oxygen से 75% saturated रहती है थोड़ा और जानने के लिए हमने है सोचा कि अब जड़ा हम लोग देखें कि 100% oxygen का saturation का होता है hemoglobin पे तो यह देखने के लिए हमने जब इसको plot किया तो हम लोग को पता जला कि 120 mm of HG अगर partial pressure of the oxygen होगा तब जाकर कि hemoglobin जो होगा वो oxygen से 100% saturated होगी जो कि हमारे body के अंदर generally देखने को नहीं मिलता है फिर हमने सोचा कि हम लोग जड़ा देखें कि 50% कब hemoglobin saturated होगा तो 50% oxygen 50% hemoglobin oxygen से saturated होता है at a value of 23 to 26 mm of HG PO2 value पे यह saturated होता है और इस value को हम लोग कहते है P50 value कहते है P50 value वो value है जिसकी value लगबग 23 to 26 mm of HG होती है यह वो value है जिस समय oxygen का hemoglobin पे saturation 50% होता है और इसकी value 23 to 26 mm of HG होती है तो यहां से take home points यह था हमारे पास कि 95 mm of HG पे हम लोग को 97% saturation देखने को मिलता है और 40 mm of HG पे हम लोग को 75% saturation देखने को मिलता है P50 value हम लोग को पता चल गई और 100% saturation हम लोग को पता चल गई है कि 120 mm of HG पे देखने को मिलता है जो कि normally individuals के अंदर नहीं देखने को मिलता है अब यह जो oxygen hemoglobin dissociation curve है वो कभी-कभी right की तरफ shift करता है और कभी-कभी left की तरफ shift करता है कौन-कौन से conditions के अंदर यह right की तरफ oxygen hemoglobin dissociation curve shift करेगा और कौन-कौन से condition के अंदर यह left के अंदर shift करेगा तो shift to right हम लोग को देखने को मिलता है मेली 4 condition के अंदर अगर blood के अंदर H plus का amount जादा है या फिर blood के अंदर carbon dioxide का amount जादा है या फिर blood का temperature जादा है या फिर blood के अंदर 2-3-biphosphoglycerate का amount जाता है इन condition के अंदर जो oxygen hemoglobin dissociation curve है उसका shift जो है वो right की तरफ देखने को मिलता है right की तरफ shift का मतलब क्या हो गया है कि जो hemoglobin का saturation है oxygen से वो hemoglobin saturation जो है वो कम हो रहा है ऐसा क्यों हो रहा है क्योंकि oxygen का जो affinity है वो कम हो गया है जिस वज़े से unloading of the oxygen जो हो गया है वो बढ़ गया है shift to the right का मतलब यह हो गया है इन सारे conditions के अंदर क्या होता है कि जो hemoglobin का oxygen के प्रती जो affinity होता है वो कम हो जाता है जिस वज़े से unloading of the oxygen जो होता है वो बहुत जादा बढ़ जाता है जिस वजे से ये जो curve होता है वो completely right की तरफ shift हो जाता है जैसा कि हम लोग को ऐसे देखने को मिलता है second condition होता है जिसको हम लोग shift to left कहता है shift to left, ये graph left की तरफ shift कब होगा जब oxygen का hemoglobin के प्रती affinity बढ़ जाएगा और ये cup-cup बढ़ता है एक तो ये सारे condition के opposite में बढ़ जाएगा मतलब less H+, या फिर less CO2, या फिर less temperature, या फिर less 2-3 BPG इन सब conditions के अंदर shift to left हो जाएगा और भी कुछ conditions है जिसके अंदर oxygen hemoglobin dissociation कर जो होता है वो left में shift हो जाता है like fetal hemoglobin के अंदर stores in the blood bank अगर blood जो है, वो blood bank के अंदर store किया गया है तो फिर उसका OHDC जो होता है, वो left की तरफ shifted आता है carbon monoxide poisoning के अंदर, met hemoglobinemia के अंदर इन सब condition के अंदर क्या होता है कि जो hemoglobin का oxygen के प्रती affinity होता है वो बढ़ जाता है जिस वज़े से क्या होता है कि जिस वज़े से क्या होता है कि ये जो shift होता है, वो किस तरफ हो जाता है हमारा left की तरफ हो जाता है तो hemoglobin saturation ये होगे हमारा oxygen hemoglobin dissociation curve के बारे में अब हमने अभी तक discuss किया था कि plasma में dissolved state में oxygen जो होता है वो 0.17 milliliter जो होता है वो deliver होता है अब हम लोग को जानना है कि hemoglobin में combined होकर कि oxygen कितना deliver होता है उसके लिए हम लोग ये पूरा discuss करते है ये निकालने के लिए सबसे फ़ले हम लोग को basically दो बाते पता होनी चाहिए पहला 100 milliliter of the blood के अंदर approximately 15 gram hemoglobin होता है ये हमें normal hemoglobin का range पता है जो कि 12-17 gram होता है तो normal हम लोग अगर consider मान के चले कि 100 milliliter of the blood के अंदर 15 gram hemoglobin present होता है और 1 gram hemoglobin maximum 1.34 milliliter of the oxygen को carry कर सकता है ये दोनों चीज़े अगर हमें पता है तो हम लोग easily आगे calculate कर सकते है arterial blood के अंदर हम लोग को पता है आटिरियल ब्रेट के अंदर जहां पे PO2 95 mm of HG होता है तो वहां पे saturation कितना होता है 97% saturation होता है तो 100% saturation में अगर 1 gram hemoglobin 1.34 milliliter of the oxygen को carry कर सकता है तो 95% saturation में कितना करेगा 97% of the 1.34 milliliter जो कि approximately आता है 1.29 milliliter of the oxygen तो अगर 1 gram hemoglobin जो है वो 97% saturation पे 1.29 milliliter of the oxygen को carry कर रहा है तो 15 gram hemoglobin कितना करेगा तो 15 into 1.29 जिसकी value हो जाती है 19.5 milliliter per 100 ml of the blood हो जाएगा क्योंकि 15 gram hemoglobin हमने consider कर लिया dissolved form में oxygen transfer हो रहा था 0.29 milliliter per 100 ml of the blood जो कि हमने पहले calculate किया था यह हमने calculate किया था कि dissolved form में जो 95 mm of HG पे जो arterial blood था उसके अंदर oxygen transport हो रहा था 0.29 milliliter per 100 ml of the blood तो dissolved form में हो गया 0.29 milliliter per 100 ml of the blood और hemoglobin के form में हो गया 19.5 milliliter per 100 ml of the blood तो complete concentration of the oxygen in the arterial blood कितना हो जाएगा 19.5 plus 0.29 which approximately equals to 19.8 milliliter per 100 ml of the blood वैसे हम लोग venous blood calculate करते है venous blood के अंदर 1 gram hemoglobin के अंदर saturation जो होता है वो 75% होता है यहां पे अभी हमने oxygen hemoglobin dissociation curve से देखा कि venous blood का partial pressure जो होता है वो 40 mm of HG होता है और उस partial pressure पे जो saturation होता है वो 75% होता है तो अगर 100% saturation पे 1 gram hemoglobin के अंदर 1.34 milliliter of the oxygen transport किया जा सकता है तो 75% saturation के अंदर 75% saturation के साथ 1 gram hemoglobin के अंदर 75% of the 1.34 milliliter of the oxygen को carry किया जा सकता है उसी तरह 15 gram के अंदर अगर हम लो देखेंगे तो इसको 15 से multiply कर देंगे और dissolved oxygen जो था venous blood के अंदर वो कितना था हमारे पास 0.12 milliliter per 100 ml of the blood तो यहां पे dissolved oxygen 0.12 milliliter per 100 ml of the blood हो जाता है तो overall concentration जो होता है concentration oxygen का जो होता है venous blood के अंदर वो यह 15.08 इसको calculate कर के आता है और यह 0.12 को जब हम लोग add कर लेते हैं तो यह हो जाता है approximately 15.2 milliliter per 100 ml of the blood तो मतलब यहां पे complete concentration of the oxygen arterial blood के अंदर होती है 19.8 milliliter per 100 ml of the blood और venous blood के अंदर complete concentration of the oxygen होती है 15.2 milliliter per 100 ml of the blood मतलब कितना oxygen जो होगया वो release हो गया per 100 ml of the blood it is 19.8 minus 15.2 जिसकी value आती है 4.6 milliliter which is approximately equal to 5 ml मतलब 5 ml of the blood जो होता है वो tissue को deliver किया जाता है from every 100 ml of the blood so this was all about oxygen transport if you like this video please hit the like button do share with your friends and subscribe our channel if you want notes for these videos message me on my instagram handle link is given in the description below thank you